हम इस वक्त शाहकोट में हैं। आपने वो तस्वीर देखी होगी जिसमें अमृतपाल और उसका सहयोगी पप्पल प्रीत एक रिक्शे में, डीजल रिक्शे में जिसको यहाँ रेडी कहते हैं, उसमें बैठ कर के जा रहे हैं। हमारे पास NDTV पर एक्सक्लूसिव वो rickshaw है जिसका इस्तेमाल अमृतपाल ने किया। उसमें प्लेटिना motorcycle रखी थी और आगे पप्पलप्रीत बैठा था और पीछे अमृतपाल पीली पगड़ी में चुपचाप पीछे बैठा हुआ था। हमारे साथ एक्सक्लूसिव इस रेड़ी के मालिक भी हैं जिन्होंने उस दिन वो रेड़ी चलाई जिसमें अमृतपाल बैठा हुआ था। आपका नाम क्या है?
Lakhveer Singh.
Lakhveer Singh ji, तो ये रेड़ी आपकी है?
जी।
आ, आ, कब से चला रहे हैं रेड़ी?
सात आठ महीने हो गए।
सात आठ महीने हो गए। आ, शनिवार को क्या हुआ था बताएंगे आपको? कहाँ चला रहे थे रेड़ी आप?
जब हम अपने घर से निकले ना, तो थोड़ा गांव के बाहर तो दो लोग रुके हुए थे और मेरे को बोले कि हमारा बाइक पंचर हो गया तो पंचर वाली दुकान तक ले जाओ।
हम्म, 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 हम्म। अच्छा, बोला बाइक पंक्चर हो गया है।
जी, और मैंने देखा भी वो जो बैक साइड का टायर होता ना, वो पंचर था।
अच्छा, हम्म, वो पंक्चर था। तो आप पहचान पाए कि वो अमृतपाल है?
नहीं सर, नहीं सर, मैंने पहले देखा नहीं था क्योंकि मैं ज़्यादा फ़ोन नहीं यूज़ करता, तो बस फ़ोन सुनता हूँ तो करता हूँ, इतना ही।
वो पिंक हम्म,
हाँ ज़्यादा नहीं जी, नहीं सर,
उतना तो फोन ज्यादा इस्तेमाल नहीं करे, तो आपको पता नहीं था कि वो अमृतपाल है पिंक गुलाबी पगड़ी में।
नहीं सर, मैंने ज़्यादा देखा नहीं, बस बाइक देखा मैंने, ऊपर इसको लोड करना शुरू कर दिया।
अच्छा, उन्होंने बोला कि लोड करो, उन्होंने क्या बोला आपको?
वो मेरे साथ ही थे वो भी। जब हम रुका होगा बोला भी वो हम पंचर वाली दुकान में पंचर लगाना है।
उन्होंने बोला जब आपने रोका, उन, उन्होंने रोका आपको पंचर लगाना है।
हाँ जी, मैंने बोला भी ठीक है जी।
अच्छा,
तो मैं तो Mehatpur की तरफ जा रहा था, तो
हम्म, तो ये आपके गांव के पास ही, जो आपका गांव का नाम क्या है ये?
Udhowal
तो Udhowal के आगे मिले ये आपको? ये आपको मिले कहाँ पर, दोनों कहाँ मिले थे?
वो गांव के बाहर ही।
अच्छा, Udhowal के बाहर ही मिले।
जी
तो उन्होंने बोला कि पंक्चर की दुकान ले चलो, तो आप ने बताया उन्हें कि पंक्चर की दुकान कहाँ है?
जी। मैंने बोला था भी एक गांव के पास ही है, वो भी बैक साइड जाना पड़ेगा।
हम्म, हम्म,
वो बोलते भी बैक साइड क्यों जाना, तो भी अगर आप लोग Mehatpur की तरफ जा रहे हैं तो फिर उसी तरफ ले चलो।
तो बोला Mehatpur की तरफ ले चलने के लिए आप।
हाँ, तो मैं वो रेड़ी भी जितना डेली पे उतरी लेके जाता हूँ Mehatpur ही, Mehatpur ही ले गया मैं।
अच्छा, तो Mehatpur ही लेके जाते हैं। उद्धव जो आपका गांव है, क्या नाम है आपके गांव का?
ये Udhowal.
Udhowal. Udhowal से Mehatpur ही चलाते हैं आप।
जी जी।
Mehatpur कितने किलोमीटर है यहाँ से?
पाँच किलोमीटर।
तो आप पाँच किलोमीटर उनको लेकर के गए।
जी, पाँच किलोमीटर लेके गया जी।
हाँ,
उधर Mehatpur के पहुंचने से पहले ही, जिधर शुरू होने से पहले एक शॉप है पंचर की दुकान।
पंक्चर की दुकान, तो वहाँ वो उतर गए।
जी,
तो उन्होंने तो उन्होंने पैसे दिए आपको?
मैंने खुद मांगा जी, मैंने बोला भी मेरे मेरी फीस दे दो, तो मेरे को सौ रुपया दिया।
आपने मांगा पैसे? हम्म, सौ रुपए दिए। तो आपने और मांगे कि सौ रुपए होते?
नहीं नहीं, सौ रुपया इतना ही, जाना तो था ही मैंने उधर।
सौ। अच्छा, तो रिक्शे में आगे एक काली शर्ट में बात बैठा हुआ था, यहाँ पर
नहीं, ये दोनों ऐसे ही बैठे थे, मोटर वो बाइक को पकड़ के ले।
बाइक पकड़ के बैठे हुए थे।
जी, एक ने एक ने इधर तरफ पकड़ा, एक ने इधर से पकड़ा।
हम्म, तो म- यहाँ पर अ, ब- अमृतपाल बैठा हुआ था पिंक में और वो काली शर्ट में बैठा।
इतना सर मेरे को मालूम नहीं क्योंकि अभी पता चलता है कौन था कौन नहीं था मेरे को उस बार उसके बारे में तो पता ही नहीं कुछ नहीं।
अच्छा। उसके उसके बारे में पता नहीं।
नहीं सर।
तो फिर बाद में लोगों ने बताया आपको कि वो अमृतपाल था पुलिस ने बुलाया था आपको?
हाँ सर।
हम्म। पुल पुल
अभी तो पता चलता है भी हाँ वो हो सकते वो होंगे या नहीं होंगे पर पहले मेरे को कुछ नहीं मालूम था।
पहले आपको कुछ नहीं मालूम था।
नहीं।
आ, ये बताइए कि कुछ बात कर रहे थे आपस में वो लोग?
वो सर मैंने वो हेडफोन लाए हुए थे। वैसे भी जो हम चलाते हैं इसको तो इसका खड़का जो है ना शोर जो ज़्यादा होता है।
बहुत ज़्यादा होता है।
तो आगे वाले को नहीं पता लगता पीछे वाले क्या बोलते वो नहीं।
वो चुपचाप बैठा हुआ था जो यहाँ पर बैठा हुआ था चुपचाप।
नहीं बातें तो करते होंगे पर मैंने इतना ध्यान दी नहीं दिया।
उसने चश्मा भी लगाया हुआ था? जो यहाँ बैठा हुआ था?
नहीं पहले नहीं लगाया था जब रुके हुए थे।
पहले नहीं लगा। जब रुके हुए थे लगाया नहीं था फिर बाद में लगा लिया।
नहीं बाद में लगाया होगा मेरे तो आगे साइड की ना उधर से ना।
हाँ तो कुछ आपसे बदतमीजी ज़बरदस्ती नहीं करी।
नहीं कुछ नहीं सर। नहीं हाँ जी।
हाँ सौ रुपये भी दिया आपको। पुलिस क्या पूछ रही थी आपसे?
पुलिस ने भी यही पूछा भी क्या हुआ क्या नहीं हुआ।
हम्म।
जो जो मैंने आपको बताया यही पुलिस को बताया मैंने।
पुलिस ने परेशान तो नहीं किया आपको?
नहीं सर।
आपकी रेडी दे दी?
जी।
अब तो लोग पूछ रहे होंगे आपको फोटो देखी आपने अपनी?
हाँ जी।
फोटो देखी वो आपकी है?
हाँ जी।
हाँ तो क्या बोल रहे हैं लोग आपके पास आके?
<laughs> कुछ नहीं सर कोई तो मेरा पता लेने आते हैं कोई बोलते हैं आप फ़ेमस हो गए ऐसा है वैसा है वैसा जी।
ऐसा हो गया ऐसा हो गया। लेकिन ज़बरदस्ती नहीं करी उसने आपसे।
नहीं सर नहीं।
तो ये वही रेडी है जिसका इस्तेमाल अमृतपाल ने भागने में किया और लखविंदर लखा जो उसके मालिक हैं उनको कहना है कि उनको नहीं पता था कि वो अमृतपाल है वो अपना काम करते हैं। यही उधोवाल गांव है बुलंदपुरिया गुरुद्वारे के पास और पाँच किलोमीटर दूर Mehatpur है जहां पर उन्होंने छोड़ा। प्लेटिना motorcycle का पंक्चर हो गया था और पुलिस ने भी शांति से इनसे पूछताछ की और छोड़ दिया, इनका ई रिक्शा भी छोड़ दिया, रेडी भी छोड़ दिया और आ, इनसे कहा है कि अपना जीव जीविकोपार्जन करें और आ, इनको नहीं पता था कि अम- अमृतपाल है क्योंकि अमृतपाल ने अपना हुलिया बदल लिया था। तो हुलिया बदल लेगा तो कोई कैसे पहचानेगा? यही हुलिया बदल करके उसने सबको चकमा दिया। तो ये एक्सक्लूसिव बातचीत हमने लखविंदर लखा और उनकी रिक्शा आपको दिखाई जिससे अमृतपाल फरार हुआ। सहयोगी संजय कौशिक के साथ सौरभ शुक्ला, NDTV इंडिया।